हलो फ्रेंज भाविया पटाने का न नया तरीका इस से पहले आप लोगों को मुझे नहीं लगता होगा कि यह ऐसी को ट्रीक आप लोगों को 100% दे सकता है दिवा प्यार एक ऐसा इमोशन्स फील होता है कि इस पे किसी का भी ना कंट्रोल बिल्कुल भी नहीं होता है अगर आपको किसी के लिए फीलिंग है या किसी लड़की के लिए या अंटी के लिए या किसी की मा के लिए या किसी की भावी के लिए ठीक है वो भावी आपकी होगी तो अपने feeling को बिल्कुर भी control ना करें क्योंकि प्यार एक ऐसा चीज है कि आपको कभी भी किसी के time पे भी किसी भी समय आपको हो सकता है क्योंकि आप अपने feeling को कहां तो control करेंगे अगर आपको real में किसी के लिए feeling होता है तो आप उनको propose कर सकते हो पर propose पता क्या होता है करने चाहिए उससे क्या हो कि आप लोग strong burning और बहुत strong burning बनाना भी चाहिए suppose आपको एक भावी पसंद आगे उनको पटाना है तो आप उनके घर जाकर हमेशा बैठे और उनकी खाने का dishes जो भी वो बनाती है वो dishes आप खाए और उनके dishes का तारीफ करें उनसे उनको realize होगा कि हाँ आप उनकी बहुत जादा तारीफ कर रहे हैं और दूसरी बात यह है दोस्तो आप ना भावी के जो husband है यानि आपके भीया उनकी हमेशा आप उड़ाई करें कुछ ऐसी वहाने डूड़ें कि भावी ना अपने husband का पिटोरा खोल दे और इसका आप फैदा उठा सकते हो और भावी को कहीं टूर पे ले जाएं कभी स्वापिंग करा दें कभी कुछ ऐसा gift दे दें जो कि उनका जो husband नहीं करते होंगे अकर वो चीज आप करने लग जाओगे तो आप भावी के बहुत प्यारे बन जाओगे और आप love relationship में बहुत आप दुनों आगे जाओगे दोस्तो मेरे वीडियो का लाइक जोरू करें फूल सपोर्ट करें तिल दें फिल मिलते हैं